EMSI के सांसत का ये भी कहना है कि रात को महिलाओं को बाहर ने निकलना चाहिए ऐसा है अगर आप सड़क पे जा रहे हूँ आप पैदल सड़क पे किनारे चल रहे हैं आपको कोई गाड़ी से उड़ा दे तो कल को हम यह वक्त भी दे देंगे कि आपको जब सड़क पे वहिकल चलते हो उस ताइं नहीं निकलना चाहिए यह आज इस 2024 में आप ऐसी मुर्तापूर मातें कर रहे हैं आप कह रहे हैं कि लेटी डॉक्टर को रेजिदेंट को नई डूटी नहीं करने चाहिए और यह एडवाईजर टू दा चीफ मिनिस्टर है जो वक्ती बोल रहे हैं यह सलाकार है ऐसे महाम सलाकार रखे हुए फिर कौन करेगा डूटी क्या कोई जानता है कि रेजिदेंट डॉक्टर कितनी डूटी करते हैं क्या किसी को पता है वो कितने घंटे काम करते हैं क्या किसी को पता है गाईनी डेपार्टमेंट में कितनी डिलिवरीज होती हैं कितने सिजरें होते हैं सर्जिरी में कितने होते हैं पॉडम पने की बाते हो रही है, सब्वे समाज के अंदर, सब्वे समाज के अंदर पड़े लिखे लोगों के बीच में, आप इस तरह की बात कर रहे हैं कि लेटी डॉक्टर नाइट डुटी ना करे, लेटी डॉक्टर की डिलिवरी कौन करेगा, एपिसोड में कौन करेगा, डिलिवरी कौन करवाएगा आपे, 90% गैनी डिपाइटमेंट के अंदर फिमेल डॉक्टर सी होती है, और आज डॉक्टर के साथ हुआ है, कल को किसी नर्स के साथ होगा, किसी और किसी अस्पटिल स्टाफ के साथ होगा, और और पुरीत, मुझे तो नराजगी सिर्फ ये नहीं है, कि नराजगी सिर्फ सीमित मेरी, सिर्फ सत्ता और जो वो सुरक्षा तंतरी, जैसे पुलीस तंतर कहते हैं, उससे नहीं है, मेरी नराजगी मीडिया से भी है, और मीडिया से इस बात को लेकर है, पर बार, trainee doctor, trainee doctor, यह term आप कहां से लेकर आए, trainee doctor, after MBBS, a person is a full-blown doctor, उसके बाद residency is an extra training, she was a full-blown doctor, trainee doctor शब्द यूज करके आप सोच रहेंगी, कोई ऐसा doctor जो training ले रहा था, जी नहीं, वो extra training कर रहे थे, वो post-graduation कर रहे थे, the full-blown resident doctor, trainee doctor क्य word होता है, अब उसको dilute करना है किसी तरीके से, यह सब news, कल एक news आ रही है, कि मुरदाबाद में एक doctor ने nurse के साथ रेप कर दिया, अरे, सर पीट लेने की इच्छा करती है, वो doctor नहीं है, जिसकी news आप दिखा रहे,